हेलो एवरीवन, मैं हूं doctor Atul Mahajan and I am a consultant orthopaedics and sports surgeon. दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है न्यूट्रिशन से रिलेटेड। काफ़ी बार हमारे पास जब आप लोग ओपीडी बेसिस पे आते हैं घुटने की परेशानी लेके, कूल्हे की परेशानी लेके, आर्थराइटिस की परेशानी लेके, तो एक काफ़ी कॉमन क्वेश्चन आप लोग हमसे पूछते हैं कि हमें अपने घुटने की दर्द को ठीक करने के लिए क्या खाना खाना चाहिए, क्या खा सकते हैं, क्या डाइट होनी चाहिए जिससे हमारे घुटने की गठिया, घुटने की परेशानी ठीक हो जाए। आज इसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। ऐसे फूड्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे, ऐसी डाइट के बारे में डिस्कस करेंगे जिससे आपके घुटने के अंदर जो दर्द आता है, घुटने के अंदर जो गठिया हो रहा है, आर्थराइटिस हो रहा है, उसमें कुछ हद तक आपको हेल्प हो जाएगी। तो ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। काफ़ी ऐसे फूड प्रोडक्ट्स बताऊंगा जिससे आपको अपने प्रॉब्लम में कुछ राहत मिलेगी। चलिए शुरू करते हैं। जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग प्लीज़ जाके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले ये सारी चीज़ें शुरू करने से पहले मैं एक बात बहुत क्लियर कर दूंगा कि ये फूड प्रोडक्ट्स आप सिर्फ इस उम्मीद में मत खाइए कि आप ये फूड प्रोडक्ट्स खाएंगे और आपका गठिया खत्म हो जाएगा। लेकिन यस, अगर किसी पेशेंट को अर्ली चेंजेस हैं, अर्ली स्टेज है, घुटना ज़्यादा खराब नहीं हुआ है, ग्रेड 1 या ग्रेड 2 आर्थराइटिस में इन फूड प्रोडक्ट्स को अपनी डाइट में फॉलो करने से आपको काफ़ी फायदा होना चाहिए। They are supplements, they are the supportive measures. सबसे पहले जो फूड प्रोडक्ट्स आपको फायदा करेंगे वो होते हैं वो फूड प्रोडक्ट्स जिससे आपके घुटने में हाइलुरोनिक एसिड बने। हाइलुरोनिक एसिड कुछ नहीं होता, बेसिकली साइनोवियल फ्लूइड होता है, जो जॉइंट का फ्लूइड नेचुरल मात्रा में घुटने में होना चाहिए। जैसे जैसे एज बढ़ती है, आर्थराइटिस होता है, उसकी वजह से वो साइनोवियल फ्लूइड बनना बंद हो जाता है। तो जो सबसे पहला फूड प्रोडक्ट है जिसके अंदर आपको हाइलुरोनिक एसिड मिलता है वो होते हैं नट्स। और उसमें नट्स में जैसे almonds हो गए और walnut. Walnut is a very very good source of hyaluronic acid. 2 से 3 walnuts प्रतिदिन अगर आप अपनी दिनचर्या में उसको ले रहे हैं, डाइट में ले रहे हैं, it can help you in making little bit of hyaluronic acid. Almonds ले सकते हैं, पंपकिन सीड्स ले सकते हैं, ब्रोकली के अंदर भी कुछ मात्रा में ये हाइलुरोनिक एसिड होता है, तो आपको ये सारे फूड प्रोडक्ट्स लेने से हाइलुरोनिक एसिड पर्याप्त मात्रा में मिलेगा। तो नेक्स्ट प्रोडक्ट्स, फूड प्रोडक्ट्स आपको अपनी डाइट में लेने चाहिए जिससे आपको घुटने में फर्क पड़ेगा, वो होते हैं कोलाजन रिच फूड। जो कोलाजन होता है ये बेसिकली आपके घुटने के कार्टिलेज के लिए, मसल मास के लिए, जॉइंट के इन जनरल स्ट्रेंथ के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। तो कौन से कोलाजन रिच फूड्स आप ले सकते हैं? देखिए, आप red and yellow coloured vegetables अपनी रूटीन में ले सकते हैं। बेरीज बहुत अच्छी सोर्स होती हैं, तो जो स्ट्रॉबेरीज, ब्लूबेरीज, रास्पबेरीज, जो ये बेरीज हैं, they are a good source of collagen. Garlic is a very good source of collagen. तो ये 3-4 फूड प्रोडक्ट्स आप अपनी डाइट में ले सकते हैं जिससे आपके घुटने में कोलाजन बनेगा। तीसरा इंपॉर्टेंट फूड प्रोडक्ट्स होते हैं anti inflammatory foods. Anti inflammatory foods का मतलब होता है ऐसे फूड प्रोडक्ट जिससे आपके घुटने में जो आपको दर्द आता है, सूजन आती है, वो कम होती है। गुड सोर्सेज होते हैं green leafy vegetables. Olive oil is a very very good source of anti inflammatory products. तो आपको ऑलिव ऑयल यूज कर सकते हैं, ब्रोकली यूज कर सकते हैं, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स ले सकते हैं। Papaya is a good source, pumpkin is a good source and also pineapples. तो ये जो फूड प्रोडक्ट्स हैं इससे एंटी इन्फ्लेमेशन होता है। इसके अंदर ब्रोमेलिन होता है। Bromelain is the anti inflammatory compound जो काफी बार मेडिसिन के अंदर भी यूज होता है। जो नेक्स्ट फूड कैटेगरी होती है वो होते हैं वो फूड प्रोडक्ट्स जो आपकी बोन्स को, आपकी मसल्स को मजबूती दे। कैल्शियम और विटामिन रिच फूड लेने से आपके घुटने में शक्ति आएगी, बोन्स स्ट्रांग होंगी, मसल स्ट्रांग होंगी। कैल्शियम रिच फूड जैसे आप सबको पता है, dairy products are very good sources. Vitamin D rich foods, eggs में including egg yolk is a very good source. जो लोग नॉन वेजिटेरियन नहीं लेते वो अपनी डाइट में मशरूम्स को, स्पिनच को इंक्लूड कर सकते हैं। नेक्स्ट फूड कैटेगरी होती है ऐसे क्या कॉन्डिमेंट्स हमारी डेली डाइट में होते हैं जो हमारे घुटने में दर्द में हेल्प कर सकते हैं। देखिए, ये कॉन्डिमेंट्स का मतलब हुआ कि हमारे कुछ ऐसे स्पाइसेस जो ऐसे हमारे डाइट में हम लोग अगर ऐड ऑन करते हैं तो उससे फ़ायदा होता है। जैसे जिंजर है, अदरक, ginger is a very very good source of anti inflammatory compounds. तो आप अगर अपनी जिंजर अपनी डाइट में, चाहे वो आप चाय के दौरान ले रहे हैं, चाय में मिला के ले रहे हैं या आप अपने खाने में एक्स्ट्रा ले रहे हैं, तो आपको इससे घुटने के दर्द में फ़ायदा होना चाहिए। Turmeric is a very good source of antiseptic. ये देखिए एंटीबायोटिक के जैसे भी काम करती है, एंटीऑक्सीडेंट जो फ्री रेडिकल्स हैं जो नुकसान पहुंचाते हैं, ऐसे फ्री रेडिकल्स को ये खत्म करती है। So it is a very good source of antioxidants. तो टर्मरिक भी आप अपनी डाइट में यूज कर सकते हैं। आप चाहे इसको दूध में मिला के लीजिए, अपने खाने में एक्स्ट्रा डालिए, फायदा दिखेगा। फेनुग्रीक यानी कि मेथी दाना, फेनुग्रीक सीड्स जो लोग अपनी डाइट में यूज करते हैं डेली रूटीन में, काफी फायदा देती है। कैल्शियम रिच होती है, ऑस्टियोपोरोसिस में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। हम लोग काफी बार इसकी मेडिकेशंस भी पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब भी करते हैं, तो फेनुग्रीक आप ऐड कर सकते हैं। Apple cider vinegar, apple cider vinegar is also a good source of antioxidants. ज्यादा रिसर्च नहीं है but it can work and it can help in reducing the knee pain. तो आप ये भी यूज कर सकते हैं। दालचीनी जैसे सिनेमन होता है, सिनेमन आप ऐड कर सकते हैं। काफी बार सिनेमन के ऑयल आते हैं, सिनेमन ऑयल्स को आप अपने घुटनों पे जब रब करेंगे आपको उसका फायदा दिखेगा, पेन्स में फर्क दिखेगा। कैप्साइसिन, कैप्साइसिन एक कंपाउंड होता है जो चिलीज में होता है, चाहे वो कैप्सिकम है, चाहे वो ग्रीन चिलीज है, रेड चिलीज है। कैप्साइसिन एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड होता है जो एंटीऑक्सीडेंट भी है और it acts like a counter irritant. Counter irritant का मतलब होता है जब आप इसकी मसाज करते हैं तो ये पेन के थ्रेशोल्ड को बढ़ा देता है, पेन में फर्क आता है। तो अगर आप कभी नोटिस करेंगे जिस तरह की जो लोकल जेल्स आप लोग यूज करते हैं अपनी पेन में रिलीफ के लिए, उसके अंदर capsaicin is a important compound. तो अपने खाने में आप capsicum, green chillies add on करेंगे तो उससे भी आपको घुटने के दर्द में फर्क दिखेगा। और एक दूसरी कैटेगरी होती है ऐसे मिसलेनियस प्रोडक्ट जिनको ऐड करने से आपको कुछ फर्क दिखना चाहिए। Dark chocolates are a good source of antioxidants, तो कुछ मात्रा में आप ये ऐड कर सकते हैं, ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना चाहिए because sugar high हो जाएंगे और उसका नेगेटिव इफेक्ट होगा। But yes, dark chocolates are known to increase antioxidant level. Green tea बहुत अच्छी सोर्स होती है एंटीऑक्सीडेंट्स की, तो उसको आप ऐड कर सकते हैं। और coconut water also empty stomach लेने से आपको कुछ फ़ायदा दिखना चाहिए। तो ये एक ब्रीफ ओवरव्यू था, ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स हमने आज डिस्कस किए जिससे आपको आपके घुटने में अगर दर्द आता है तो ये कुछ हद तक आपको हेल्प करेंगे। बिलीव करिए कि घुटने की जो प्रॉब्लम है, जो घुटने की परेशानी है, उसमें मल्टी मोडालिटी अप्रोच के साथ ट्रीटमेंट होता है। आपको आपका लाइफस्टाइल भी ठीक करना है, आपको आपकी एक्सरसाइजेस भी करनी है, आपको उसके लिए रिक्वायर्ड मेडिकेशंस भी करनी है। प्रॉब्लम अगर बढ़ जाती है, अगर घुटने में डैमेज ज़्यादा हो रहा है तो उसके अंदर कुछ इंजेक्शंस प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। अगर प्रॉब्लम सर्जरी लायक है, मेनिस्कस फट गया, मेनिस्कस सर्जरी होगी, कार्टिलेज नुकसान हो गया, कार्टिलेज सर्जरी होगी, और घुटना अगर बिल्कुल खराब हो चुका है तो उसको फिर हम लोग रिप्लेस कर देते हैं। सो ये एक ब्रीफ ओवरव्यू था। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। If you like this video, give it a thumbs up, share कीजिएगा अपने नियर एंड डियर वंस के साथ, और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम लोग इसी तरह से अच्छे वीडियोस आपके लिए क्रिएट करते रहें। Thank you very much.